दोस्तों यह जो है धनिया है और यह मिश्री है यह धागे वाली मिश्री है यह धनिया खड़ी है दोस्तों महिलाओं को गरब धानर करने के वाद कुल्प्टी की सिकायद होती है उसमें यह घरेली उचार बहुत ही कागर है इसे आप जो है इसका चूंड बना लें और मिश्री को पीश लें दोनों बराबर बराबर होने चाहिए बराबर बराबर पीश करके इसको जो है यह चटनी बन जाएगी मिश्री और धनिये की इसको जो है दो तीन बार दिन में चाड़ते रहें उल्टी नहीं होगी दोस्तों यह चलक संगिता में से लिया गया है चलक संगिता से मैं बता रहा हूँ आपको सेयर कर रहा हूँ जानकारी दे रहा हूँ परिसान होने की जोट नहीं है अगर महेलाओं को गरब धार्ण के समय उल्टी हो रही है तो इसका परयोग अपनी जिम्म धारी पे कर सकती हैं लाब मिलेगा वीडियो देखने के लिए दोस्तों धन्य बाद एक बार और बताते चलें कि ये धन्या है और ये मिस्री है मिस्री दोस्तों धागे वाली होनी चाहिए उसमें धागा लगा हो वही मिस्री चाहिए और धन्या बराबर बरावर मात्रा में पीछ करके इसकी चटने बना करके महिला को जो तीन वार जो है जो गर्व धान की हुई है उल्टी होती है तो इनको चाटने से लाख मिलता है वीडियो देखने के लिए रोग्स धन्वाद इसी तरह की वीडियो मैं बरावर बनाता रहता हूँ जानकारी द जरूर करें ताकि अगला वीडियो आपके पास पहले पहुंचे वीडियो देखने के लिए धन्यवाद